आज मैं मॉटन बनाने बाली हूं तो उसके लिए दिखे चरपाँ प्याज काट लिए मॉटन के लिए ज्यादा मॉटन नहीं हैं दोस्तों आयां पर मॉटन में मैंनी मेट कर लिए हैं कच्छा वेल थोड़ा सा दही डाल दिये और लाल मिर्च डाल दिये दोस्तों प्याज डाल दिये लहसुन दरका पेष्ट डाल दिये सब मिक्स करकर अच्छा तरह से मैंनी मेट कर रहे हैं दोस्तों कर रही हूं अब देख सकती होंगे मैंनी मेट अच्छा तरह से कर लिए कर रही हूं करने के बाद यहां पर कुकर चरहा दिये थे दोस्तों यहां देख रहे होंगे गैस पर कुकर चरहा दिये उसमें तिछ पत्ता चार्ल और जीरा कफ़रन सुखा मीर्च हरा मीर्ची सब डालकर प्याज डाल दिए अब फून रही हूं गोल्डेन होने तक प्याज को यहां पर मेनि मेट करकी थी अब गोल्डेन फ्राइए हो चुका है दोस्तों मटन को इसमें डाल दूंगी देख रहे होंगे दोस्तों मेरा मटन इसमें डाल दिये अब अच्छा तरह से लाल होने तक भून दूंगी इसके बाद में गोल्डेन को खुछ सकते होंगी कीतना अच्छा मेरा मटन को कलर है और स्वाद में इसमें टेष्ट्ट यहां पी गडम पानी है बुबला हूवा पानी नाकर पड़ता है दोस्तों बाल कर डिंगे और तूट famille प्रगाक्त है दिच्ट यह पानी डाला चल्ड ओता है तो आप लोग भी बाल्त टालियेगा दोस्तों यह पानी डालते होंगे दोस्तों का अधिर मर्टन क कम लैं थोषाव दोस्तो आधे दोस्तों सुक्रूपलान का पीस में में से पानी छोड़ने लगा देख़ никак मैं तइस्ट उटना ही करूट ना ही सुआझ में heckra डिक ते दोस्तों पानी डाल कर घर जासलिया टाल जाले दिए दोस्तों अभी स्कुट आफर अब आफ़की अधर दोस्तों की लिटान के दोस्तों aud कि रहिए एसे बना कर दिश्य है स्थाइयल दोस्तों आतिय चेहां की बताईये गाएगा बताइये करी ना ह yanॉस्में कि इस त्रोब गा लें दोस्तों पांच शित्री लगा लेंगे शित्री लग चुकआ है दोस्तों उतार लिये भी तो परें देना है तो यह जो मसला है यह थोड़ा सा ढल जिए हूं इस और अचा होता है आपको साथ हूं दोस्तो यह भी प्यूंदया गोजिए ठोरा एक है जरता प्रक्रणासी कात कर से लिएक डूख हते हम Amarnaid जेकंगे दोस्तों कलर कितना खिला-खिला है तलए देख रहे होंगे दोस्तों बहुत टेस्टी बना है तो स्वादीश्ट ए आप लोग सभी वहिवे से बना कर खाईएगा दोस्तों बहुत अच्छा लगेगा इसको लाल पुरा मुने तक टमाटर गलने तक पुरा ग्रेवी इस्टाइल बना कर खाईएगा दोस्तों देखें अब मैं निकाल रही हूं दोस्तों मठन को जो तेल था वो निकाल कर बाटियों में रख लिए थे दोस्तों देख रहे होंगे दोस्तों मैं बना रही हूँ मठन आप लोग बोलिएगा कि कैसा मेरा मठन का कलर है अगर मेरा मठन आप लोग को अच्छा लगो तो प्लीज लाइक किजिए सब्सक्राइब ज्यादा शेयर किजिए दाने बात फिर मिलते नेक्स्ट ब्लोग में